भारतीय Shooter Manu Bhakar ने पेरिस ओलंपिक 2024 में 25 मीटर पिस्टल इवेंट में अपना आखिरी मैच खेला। इससे पहले उन्होंने 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट और 10 metre air pistol mixed team event में हिस्सा लिया था। इन दोनों इवेंट्स में उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीतकर देश का नाम रोशन किया था, लेकिन 25 मीटर पिस्टल इवेंट में वह चौथे स्थान पर ही रहीं। मनु भाकर की इस यात्रा की शुरुआत बहुत ही प्रभावशाली रही। 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन किया। इस इवेंट में उन्होंने अपनी निशानेबाजी की कुशलता से दर्शकों और जजों को प्रभावित किया। उनकी मेहनत और लगन का फल उन्हें ब्रॉन्ज मेडल के रूप में मिला। मनु भाकर के इस प्रदर्शन ने पूरे देश को गर्वित किया और उनकी प्रशंसा हर जगह की गई। इसके बाद 10 metre air pistol mixed team event में भी मनु भाकर ने अपना दमखम दिखाया। इस इवेंट में उन्होंने अपनी टीम के साथ मिलकर शानदार प्रदर्शन किया और एक बार फिर से ब्रॉन्ज मेडल जीता। उनकी इस कामयाबी ने साबित कर दिया कि वे न सिर्फ एक बेहतरीन शूटर हैं, बल्कि टीम प्लेयर भी हैं। हालांकि 25 मीटर पिस्टल इवेंट में मनु भाकर अपनी इस लय को बरकरार नहीं रख सकी। इस इवेंट में उन्होंने अच्छी शुरुआत की, लेकिन अंत में वह चौथे स्थान पर रहीं। इस इवेंट में पदक जीतने से चूकने के बावजूद उनका प्रदर्शन काबिले तारीफ रहा। चौथे स्थान पर रहकर भी उन्होंने यह साबित कर दिया कि वह विश्व स्तरीय शूटर हैं। मनु भाकर की इस ओलंपिक यात्रा से कई महत्वपूर्ण बातें सीखने को मिलती हैं। सबसे पहले उनकी मेहनत और लगन की तारीफ़ की जानी चाहिए। उन्होंने जिस तरह से अपनी प्रैक्टिस की और अपने प्रदर्शन को सुधारने में मेहनत की, वह सभी के लिए प्रेरणा का स्रोत है। दूसरा, उनका आत्मविश्वास और दृढ़ निश्चय भी उल्लेखनीय है। उन्होंने हर इवेंट में अपनी पूरी कोशिश की और अपना बेस्ट दिया। मनु भाकर की इस सफलता के पीछे उनके कोच और सपोर्ट स्टाफ का भी बहुत बड़ा हाथ है। उनके कोच ने उन्हें सही दिशा में मार्गदर्शन दिया और उनकी तकनीक की और निखारने में मदद की। इसके अलावा उनके परिवार का समर्थन भी उनकी सफलता में अहम भूमिका निभाता है। उनके माता-पिता ने हमेशा उन्हें प्रोत्साहित किया और उनकी हर ज़रूरत का ख्याल रखा। इस ओलंपिक में मनु भाकर ने न सिर्फ मेडल जीते, बल्कि भारतीय निशानेबाजी के स्तर को भी ऊंचा उठाया। उनकी सफलता ने देश के युवाओं को भी प्रेरित किया है। अब आने वाले समय में और भी युवा Shooter Manu Bhakar की तरह ही देश का नाम रोशन करने के लिए मेहनत करेंगे। मनु भाकर की यह यात्रा यहाँ ख़त्म नहीं होती। भविष्य में वे और भी बड़े लक्ष्य हासिल करने की दिशा में आगे बढ़ेंगी। उनकी यह मेहनत और समर्पण निश्चित रूप से उन्हें और भी ऊंचाइयों तक ले जाएगा। हम सभी को मनु भाकर पर गर्व है और उनके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।